मैं Bastar में पत्रकारिता पिछले चार सालों से कर रहा हूँ। मैंने माओवाद को लेके और नक्सली इलाकों में कई डेवलपमेंट नहीं हुए हैं, ऐसी चीज़ों को लेके काफ़ी स्टोरीज़ की। उसमें से कुछ स्टोरी ऐसी थी जो सीधी सी बात है, खटकनी है सरकार को। डेवलपमेंट नहीं कर पाए हैं, लाल पानी बह रहा है, वही पी रहे हैं लोग, नाला नाला का पानी पी रहे हैं, अंदर जो है स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं है, स्कूल नहीं है, ऐसी स्टोरीज हमने की। सरकार को खटका, एडमिनिस्ट्रेशन को खटका। अधिकांश केसेस में पत्रकार ग्राउंड ज़ीरो पे जाके रिपोर्टिंग नहीं कर पाता है। सिचुएशन काफ़ी टफ है, अंदर से माओवादियों का प्रेशर रहता है तो <clears throat> बाहर से पुलिस पुलिस का प्रेशर रहता है। तो ऐसे सिचुएशन में काम करना काफ़ी टफ है। कुछ केसेस मैंने खुद अकेले अपने दम पे किए। मैं गाँव में गया, वहाँ जो है करीब एक महीने से उल्टी सीधे खबरें अखबारों में छप रही थी कि यहाँ जो है गाँव में <clears throat> नक्सलियों ने घर जलाया, कुछ लोगों को मारा, आँख फोड़ दिए। ऐसे केसेस आज तक नहीं हुए थे, तो काफ़ी संदेहास्पद लगा। <clears throat> हम गए गांव, जाके पूछताछ किए, पता चला कि उस जिस लड़के की पुलिस बता रही है कि आँख फूटा है, वो लड़का सही सलामत है। मारपीट हुआ था उसके साथ, माओवादियों ने मारपीट किया था, लेकिन आँख नहीं फोड़ी थी। तो पुलिस जो है कुछ भी बयान जारी कर देती है अपने हिसाब से। हमने जगदलपुर में आंदोलन किया, वहाँ हमने डिमांड रखी कि आप जो है हमको कानून दीजिए, हमें सुरक्षित रखिए, नहीं तो हम जो है जेल भरो आंदोलन कर रहे हैं। जिस प्रकार छत्तीसगढ़ राज्य में छत्तीसगढ़ विशेष जन सुरक्षा अधिनियम है, उसी तरह पत्रकारों की सुरक्षा के लिए छत्तीसगढ़ राज्य का विशेष पत्रकार सुरक्षा अधिनियम आप बनाओ। जब पत्रकार आंदोलन जब चल रहा था उस समय जो है संतोष यादव के ऊपर छत्तीसगढ़ राज्य का विशेष जन सुरक्षा अधिनियम लगाने की लगाया गया। अभी तक ना कोई कानून बना है, समिति बनी है, आज तक कोई समिति में कोई भी बैठकें नहीं हुई है। हमारे पत्रकार साथी, दो पत्रकार साथियों को समिति में सदस्य बनाए हैं, वो 24 घंटे में किसी भी समय आप बुलाइए, हमेशा तैयार हैं बैठक करने के लिए। लेकिन छत्तीसगढ़ सरकार कभी नहीं चाहती कि पत्रकारों के हित में कोई कानून बने। तो कितना दुखद माहौल है Bastar में। वो चाहते ही नहीं कि पत्रकार जो है यहाँ स्वतंत्रता पूर्वक काम करते करें, ताकि उनके जो है करप्शन के मामले हैं, उनके कई फर्जी मामले हैं, कई फेक एनकाउंटर के मामले सामने आ रहे हैं और बड़े मामले सामने आ सकते हैं। वो नहीं चाहते कि ये सारी चीज़ें जो है पत्रकार लिखें और ऐसे ही पत्रकारों का दमन होता रहे। यही सरकार चाहती है। मेरी जमानत होने के बाद भी अभी मैं इस स्थिति में नहीं हूँ, मैं अभी तक आश्वस्त नहीं हूँ कि मेरी दोबारा गिरफ्तारी नहीं होगी, क्योंकि Raman Singh सरकार जो है कभी भी मेरी गिरफ्तारी करवा सकती है। शिवराम प्रसाद कल्लूरी के पास पूरे Bastar के सातों जिलों का राजपाट है, वह अपने हिसाब से सारी चीज़ें करवाता है। वह अपने कमरे में बुला के कई जनप्रतिनिधियों को धमकी दे चुका है। हमारे पत्रकार साथी बताते हैं कि उसने धमकी दिया है और इस चीज़ों को हमसे आके बोला है, ऑफ the record बोला है। छत्तीसगढ़ के मीडिया हाउसेस ने मुझे केस में कोई मदद नहीं की है। मैं जेल में रहा, कुछ लोगों ने अखबारों में खबरें ज़रूर लिखी, वो उनका रोज़ का काम है। कई बार पत्रकारों के साथ कुछ होता है तो खबर तक नहीं लिखते, ये सिचुएशन तक होता है। मेरे साथ तो जो भी हुआ, दिल्ली में कई संस्थान है, जैसे द हिंदू है, the the Wire है, या ऐसे संस्थानों में केसेस जो है जो भी पत्रकारों के ऊपर होता है वो खुद उनकी कंपनियां लड़ती हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई मीडिया संस्थान किसी पत्रकार के लिए <clears throat> उसकी लड़ाई लड़े। शिवराम प्रसाद कल्लूरी ने करीब आधा दर्जन पत्रकारों, वकील, कुछ नेताओं और अधिकांशतः सलवा जुड़ूम कार्यकर्ताओं को लेके एक टीम बनाई। उन्होंने कुछ ऐसे लोगों की टीम बनाई जिसमें कुछ ऐसे क्रिमिनल्स भी हैं जो चोरी के मामले में विचाराधीन हैं। <clears throat> लगातार पत्रकार आंदोलन को दबाने के लिए प्रोपोगंडा किया जाता रहा है। नक्सलियों के साथ मिले होने तक की बात कही गई हम लोगों को लेके कि ये जो है पत्रकार नक्सलियों से मिले हुए हैं, ये आंदोलन नक्सलियों द्वारा प्रायोजित है। मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में, Bastar न्यूज़ व्हाट्सएप ग्रुप में मुझे सामाजिक एकता मंच के लोगों ने राष्ट्रद्रोही तक जैसे शब्दों से नवाजे। लेकिन जब मैंने इस बाबत शिकायत की थाने में तो आज तक जो है उस मामले में कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई है, कोई भी जांच पड़ताल नहीं हुई है। लेकिन उन्होंने जब चाहा तब रिपोर्ट लिखवा लिया और एफआईआर हुई, <clears throat> Kalluri के कहने पे एफआईआर हुई और मुझे जो है दंतेवाड़ा से घसीटते हुए जगदलपुर लेके गए। किडनैपिंग, एक किडनैपर्स की तरह जो है पुलिस वाले आए सादी वर्दी में, उठा के ले गए। मैं उनको पहचानता भी नहीं था। जाने के बाद जो है मुझे जगदलपुर के परपा थाना रखा गया। <clears throat> आ, मुझे दंतेवाड़ा से उठाते समय आ, मेरा मोबाइल छीन लिया गया, मुझे किसी से बात नहीं करने दी गई, मेरा जूता वहाँ गिर गया, मोबाइल एक गिर गया, कांच टूट गए उसके। आ, मुझे काफ़ी प्रताड़ित किया गया। रास्ते भर मुझे नहीं बताया गया कि मुझे कहाँ लेके जाया जा रहा है, मैं गिरफ्तार हूँ कि किडनैप किडनैप किया गया है। मैं इस असमंजस में था <clears throat> क्योंकि हमें जो है इस टाइप से था यकीन कि शिवराम प्रसाद कल्लूरी Bastar आईजी कुछ भी करवा सकता है, कुछ भी करवा सकता है। उसने संत संतोष यादव पत्रकार को फर्जी मामले में फंसाया, उसने जो है सोमारू नाग को फंसाया, कई ऐसे लोगों को फंसाया उसने जो उसके खास करीबी रहे हैं। मुझे थाने में रखा गया, वहाँ उनके कई अधिकारी आए, मुझे बोले कि आप हमारे साथ आ जाओ, हम आपको पैसे देंगे जितने चाहिए, आप कल्लूरी साहब के हिसाब से क्यों नहीं लिखते हो, उनके हिसाब से काम करो। <clears throat> तो मैंने उस चीज़ के लिए वहाँ साफ़ इनकार किया, तो मुझे रात भर प्रताड़ित किया गया, भूखे रख के मेरे साथ मारपीट हुई। सुबह जो है कई कागज़ों में दस्तखत करवाए गए ज़बरदस्ती। मैंने जब करने से इनकार किया कि पहले मेरे वकील से बात करवाइए, मेरा फ़ोन दीजिए या अपने फ़ोन से मेरे वकील को फ़ोन कीजिए और उनको आ जाने दीजिए, उनके सामने जो चाहेंगे जहाँ चाहेंगे मैं वहाँ सिग्नेचर करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। तो उसने मुझे उठाया और अपने हाथ में आरी ब्लेड रखी थी, उसने जो है मेरे हाथ पे रख दिया और बोले कि करेगा कि नहीं, मैं तेरा हाथ काट दूँगी। उसने जो है एक बार आरी ब्लेड मेरे हाथ पे चला दिया, मेरे हाथ से खून निकलने लगा और मैं डर के मारे जो है कई सारे कागज़ पे सिग्नेचर कर दिया। मुझे जेल में डाल दिया गया। वहाँ जेल जाने के बाद <clears throat> आम बंदियों, आम कैदियों और हत्या के आरोपियों के साथ जो व्यवहार किया जाता है वैसे मेरे साथ भी किया गया। <clears throat> मुझे जो है नंगा करके तलाशी ली गई। मुझे पुलिस सूत्रों से पता चला कि मेरे ऊपर जो है दो फर्जी केसेस Bastar आईजी ने, शिवराम प्रसाद कल्लूरी ने दर्ज करवा दिए हैं। लेकिन मैंने काफ़ी कोशिश की, मुझे एफआईआर की कॉपी नहीं मिली। मैंने आरटीआई तक लगाया, एक थाने में आरटीआई लगाया, वहाँ आरटीआई से मैंने पूछा कि बताइए मेरे ऊपर कोई चार्जेस हैं क्या, अगर हैं तो उसकी मुझे कॉपी दीजिए। उन्होंने कोई भी जवाब नहीं दिया और मैंने मैं जो है अपील भी नहीं कर पाया <clears throat> क्योंकि हम लोग का काम इतना टफ है वहाँ काम करना कि दौड़ भाग में ही ज़िंदगी ख़त्म हो जाता है। जो गलत होता है वो चीज़ें कोई नहीं लाता और डरते हैं लोग, काफ़ी डरने का सिचुएशन है वहाँ। ऐसा ग्राउंड बना के रखा गया है कि लोग डरें और डर डर के काम करें। हमने जो है इतनी सारी सच्चाइयाँ उजागर की जिसके कारण जो है छत्तीसगढ़ राज्य की भाजपा सरकार के लोगों ने हमें फंसाया है और इन इनका यह सिलसिला तब तक जारी रहेगा जब तक पत्रकार सुरक्षा कानून हमें नहीं मिल जाता।